Asalamo alikum वरहमतुल्लाह। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप अपना account Al rajhi bank में online kaise open करेंगे। चाहे आपका पहले से तहवील Al Rajhi में account है, फिर भी आप अपना account Al rajhi bank में online open कर सकते हैं, वो भी पाँच मिनट के अंदर। और अगर आप Al rajhi bank application से अपना account online open करते हैं और इस account को open करते वक्त क्या-क्या इश्यू आती है और इस इश्यू का क्या सॉल्यूशन है, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चैनल का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर से Al Rajhi mobile application को इंस्टॉल कर लें अपने मोबाइल फ़ोन में। उसके बाद आप, आप उस एप्लीकेशन को ओपन कर लें। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद उसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिख जाएगा। यहाँ से आप ओपन account को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही ओपन account को प्रेस करेंगे, हो सकता है आपके सामने कुछ इस तरीके का एरर आएगा, जो कि इस एप्लीकेशन को काफ़ी यूज होने की वजह से आ रहा है। आप इसको दो या तीन बार ट्राई करेंगे तो आप इसके नेक्स्ट स्टेप पर आ जाएंगे। ओपन account को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पर आप अपना इकामा नंबर इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर और इकामा नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर एक मैसेज शो होगा कि आपको online account open करने के लिए आपका नेशनल Address register होना ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपने अभी तक अपना नेशनल Address register नहीं किया है, उस पर मैंने पहले एक मुकम्मल वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। या फिर आप यहां से इसको प्रेस करेंगे, आपके सामने नेशनल Address रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। यहां से आप अपना नेशनल Address register कर सकते हैं। उसके बाद यहां से आप I agree with term and condition को कंसेंट देंगे और यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे, आपने जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर किया है उस पर एक फोर डिजिट का वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा। उस वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पर इंटर करेंगे। आप जैसे ही वन टाइम पासवर्ड इंटर करेंगे, आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप सिलेक्ट your profession को प्रेस करेंगे और यहाँ से आपका जो भी प्रोफेशन है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। प्रोफेशन को सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से what is your primary income of source को प्रेस करेंगे और यहाँ से आप सैलरी या सेविंग को सेलेक्ट करेंगे। प्राइमरी इनकम सोर्स को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप मंथली इनकम में आपकी जो भी मंथली इनकम है आप उस अमाउंट को यहाँ पर इंटर करेंगे। अमाउंट को इंटर करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे आप नफात के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आप प्रोसीड को प्रेस करेंगे। दोस्तों आप जैसे ही प्रोसीड को प्रेस करेंगे हो सकता है आपके मोबाइल में यहाँ पर कुछ वक्त लगे, एक मिनट, दो मिनट या इससे भी ज़्यादा, क्योंकि इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करके काफ़ी सारे लोग online account open कर रहे हैं, जिसकी वजह से इस स्टेप पर काफ़ी दिक्कत आ रही है। आप इस पेज को बिल्कुल भी रिफ्रेश ना करें, इसको ऐसे ही छोड़ दें और थोड़ा वेट कर लें। जब ये पेज ओपन हो जाए उसके बाद आप यहाँ पर अपने अवसर की आईडी को इंटर करेंगे। अवसर की आईडी को इंटर करने के बाद यहाँ पर आप अपना पासवर्ड इंटर करेंगे। पासवर्ड इंटर करने के बाद इस कैप्चा को आप यहाँ पर इंटर करें। जो भी आपके मोबाइल में कैप्चा शो हो आप वैसे ही सेम टू सेम यहाँ पर इंटर करेंगे। कैप्चा इंटर करने के बाद यहाँ से आप लॉगिन को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही लॉगिन को प्रेस करेंगे आपका जो भी मोबाइल नंबर अवसर के साथ लिंक होगा उस पर एक फोर डिजिट का ओटीपी भेजा जाएगा। आप उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर करेंगे। ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ से आप कंटिन्यू को प्रेस करेंगे।
दोस्तों कंटिन्यू को प्रेस करने के बाद हो सकता है यहाँ पर भी आपका कुछ टाइम लग जाए, दो या तीन मिनट का टाइम लग सकता है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है, इस एप्लीकेशन पर काफ़ी ट्रैफिक होने की वजह से कुछ स्टेप पर कुछ ज़्यादा टाइम लग जाता है। आप यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेंगे। वेट करने के बाद अगर आपके सामने कुछ इस तरीके का एरर आ जाता है तो आप इस एप्लीकेशन को क्लोज़ कर लें बिल्कुल, और फिर से आप इसका शुरू से जो भी मैंने स्टेप बतलाया है आप उसी स्टेप को फॉलो करके फिर से आपको नया फॉर्म फिल करना होगा। या हो सकता है आपको एरर की जगह आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस भी आ सकता है। अगर आपके सामने इस तरीके का एक नया इंटरफेस आता है तो यहाँ पर आपका जो भी नेशनल एड्रेस है आप उसको मैनुअली यहाँ पर फिल कर लेंगे। जैसे कि आप यहाँ से अपना रीजन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप अपनी सिटी को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप स्ट्रीट नेम इंटर करेंगे।
स्ट्रीट नेम इंटर करने के बाद यहाँ पर आप अपना जिप कोड टाइप करेंगे। जिप कोड टाइप करने के बाद यहाँ पर आप अपनी बिल्डिंग नंबर टाइप करेंगे। बिल्डिंग नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आप एडिशनल नंबर टाइप करेंगे। एडिशनल नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आप यूनिट नंबर टाइप करेंगे। दोस्तों ये सारी डिटेल्स आपने जो भी अपना नेशनल Address register किया होगा उस पर आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएगी, या फिर आपने जो भी अपना नेशनल Address register किया है उसके प्रिंट आउट पे ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। आप इन सारी डिटेल्स को फिल करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। या अगर आपके एप्लीकेशन में अगर कोई एरर नहीं आता है, जैसे ही आप कंटिन्यू को प्रेस करेंगे आप इसके एक अगले स्टेप पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम शो हो जाएगा और यहाँ पर फादर नेम शो हो जाएगा और यहाँ पर फैमिली नेम शो हो जाएगा। यहाँ पर ग्रैंड फादर नेम में कॉलम ब्लैंक होता है। आप यहाँ पर से कोई भी शॉर्ट नेम यहाँ पर इंटर कर देंगे ग्रैंड फादर नेम की जगह पर। उसके बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे आपने जो भी लास्ट पेज पर इंटर किया है सेम वही चीज़ यहाँ पर आपको अरबी में शो होगी। यहाँ पर आप ग्रैंड फादर नेम को भी अरबी में टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। नेक्स्ट को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप सिटी नेम इंटर करेंगे। सिटी नेम इंटर करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे आप एक नए पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आप दोनों ऑप्शन में नो को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम क्रिएट करेंगे। यूज़र नेम में आप एक लेटर कैपिटल में टाइप करेंगे और बाकी लेटर को आप स्मॉल में टाइप करेंगे और यहाँ पर आप कुछ नंबर भी टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना पासवर्ड जनरेट करेंगे। पासवर्ड आपका मिनिमम एट कैरेक्टर का होना चाहिए, जिसमें कुछ लेटर आप कैपिटल में टाइप करेंगे और कुछ स्मॉल में। उसके बाद आप कुछ अल्फ़ाबेट भी टाइप करेंगे और यहाँ पर आप अपने पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। पासवर्ड कंफर्म करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी टाइप करेंगे। ईमेल आईडी इंटर करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। दोस्तों अगर नेक्स्ट को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से एरर आता है तो आप एक बार, दो बार, तीन बार ट्राई करें। अगर यहाँ से आपका स्टेप आगे नहीं बढ़ता है तो आप इस एप्लीकेशन को क्लोज़ करेंगे और वापस से अपने एप्लीकेशन को ओपन करके मैंने जो भी तरीका शुरू से बतलाया है आप उसको आप उसको फिर से फॉलो करेंगे। और अगर आपके एप्लीकेशन में कोई एरर नहीं आता है तो आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं मेरा अकाउंट ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर शो हो जाएगा और यहाँ पर आईबैन नंबर शो हो जाएगा। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।